हेलो फ्रेंट्स लाइविस्ट्राल पाउसाइफ में आप सबका सौगत है तो मैं यहां पे आपके साथ में चाए और एक मठरी की रैसे पे शियर करी हूँ जो है मेति की मठरी और ये बहुत ही मसाले दाल बहुत ही चटपटी और इतनी कुरकुरी इतनी क्रिस्पी है कि मुह में डालती है खुल जाती है तो इसके लिए मैंने लिया है यहां पर 250 ग्राम मैदा यह पाओ किलो मैदा है और इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मज घी आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं ब 20 मेंने इसमें डाला है हमारी जो क्रश की हुई चिली होती है वह और इसमें हम डालेंगे कलोंजी तो देखिए कलोंजी अब तो वो मेरा स्कीप हो गया है तो इसको ना पहले हम लोगों का अच्छी सारा मिक्स देना है अच्छा वाला और जब यह अच्छी तरह से सारा मिक्स हो जाएगा तो मुठी बांद कर आप दिखेंगे ना तो यह इकटा होने लगेगा जैसे क्रंबली टेक्शर होता है ना वैस इसके बाहरें हम लोग इसमें डालेंगे हमारी कसूरी में ती होती है वो तो मैंने लेने डाला यहन्प जाएं तो अगर वजन के असबसे लेंगे तो 1 एक मुठी बाल कर दो इसको मैंने गुंधे थंदर पानी से जो ठंड़ा पानी होता है मैंने इसमें अबंअ यह ठंड़ा पानी है थंदे पानी वो ska मेह हलगा हलका पानी डालकर इसको इक अच्छा सब्सक्राइब पमख मखता हूं कर लिजन निहाँ और पहले है एक नहीं करद ना difwand गूलना है तो देखिए मैं कैसे कर रही हूं ना बिल्कुल ऐसे ही करना है अब इसको मिक्स करकर करके अच्छी तरह से दबा दबा कर देखिए इसे फोल्ड करना है आपको और इसको ऐसे ही आपको गूंद रहा है देखिए अगर गाली की आवा जा रही है तो प्लीज I am so sorry देखिए ऐसा ये गुंद कर हो चुका है अब बिल्कुल इसको एकदम चिकना नहीं होगा ये अब इकटा कर देना है इकटा करके हम इसको ढग देंगे और ढग कर छोड़ देंगे आदे घंटे के लिए बिल्कुल अधा हंटा हो गया था मेरे आठेकर यहां पर रखे होए तो इसको हम लोग देखिए कैसे खोल कर अब इसको नहीं अ तीन पर लूँगे यह आपके उपर है आपको कितना चोटा करना है कितना बड़ा करना है कि छोटी लूभ यी बनानी है तो मैंने तो यहाँ पर बड़ी लोई ली हूँ ताकि यह जली जली से हो जाए और अब देखिए यहाँ पर मैंने प्लेटफॉर्म मेरा अग्दम साफ है किसी को ऐसा ना लगे कि गंदा है प्लेटफॉर्म और यह वो दुनिया भर का तो इसके लिए मेरा प्लेटफॉर्म साफ है पूरा और मैं इसको बड़ी रोटी बनाओंगे तो मैं इसके लिए इसको प्लेटफॉर्म पर ही बेल रही हूँ अब देखिए अच्छे तरह से इसको बड़ा कर लेना है बेल कर देखिए मेरी लोगी भी बहुत जादा बड़ी थी लिए इसको बड़ा करें गे तबी जाकर उसका आग़े के आप जो प्रोस्यस होता है वो ढरेंगे इसके अदर य सुरू करें के पार दर बैसलिक इसको बेलने के बाद में ये प्रोसेस करने के बाद में पणी लगाओंगी, दीखिए इस तरह इसको पानी लगा देंगे, सब तरफ से, बहुत जादा इसको घिला गिला नहीं करना है, बथत अब आपनी का और इसके पर छिडगेंगे, हम लोग यह मैदा, इसके गिला चिडग करेंगे, अच्छी तरह से तरह मैदे को चिडग अच्छी तरह से देखिए पूरा spread करेंगे अब धीरे धीरे एक side से इदम tight करके इसको roll करते जाएंगे थोड़ा tight करना है इसको और अच्छे से फेद देखिए ऐसे roll होने के बार में इसको हाथ से ऐसे roll roll करके इसको अच्छे से फैलाना है थोड़ा सा ताकि यह अंदर से करते हैं, यbut यहांटा थोड़ी वाला बना रहे हैला है इसको बिलखुल नहीं बहुत चोटा चोटाऑ बनाएंगैं वाला बनाएंगे इसको अमलोग यहीं ब Whose P बढ़े हो जाते हैं 어떻게 अब देखिए यह हो गया है और इसको देखिए कैसे तो दर आदफे ऑ applies है इसके वाले मेरा यह सब्सक्राइब नहीं तो आपको इसको तूट्पिक से प्रिक्र कर लेयाँ पंद ढ़ेने लिए नहीं कर मेडा पतले दूटा इक अब इसाप से मैं यह रहा है पो तो character आपको बना इस पैसे अब सारी आन पूरिया न ना मेरा भाफल मेरे घृट्री यह बेल लोंगी और फिर इसको तलोंगी तो तेल एक बरतन में देखिए मैंने तेल लिया है यहाँ पर तो यह रिफाइन ओयल था मैंने रिफाइन ओयल लिए हूँ और एक एक करके हम डाल देंगे हमारी जो मठरी है और बिल्कुल ज़िए टाइम नहीं लगेगा इसको 2 मिनिट लगेगा डेर से 2 मिनिट बस ज़्यादा स्लो करना है इसको तलना है स्लो टू मीडिया में रखिए बैस ज्यादा फास्ट मत करिए देखिए उन्हें तो बहुत जल्दी कलर पकड़ लिया है दीरे दीरी इसको तलना है और ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको ऐसे दल कर और आप न रख भी सकते हैं इसको अच्छी तरह अगर तला हुआ है आपका यह मठरी तो महिनावर चल लाता है ऐसे कंटेनर में भरके रख देंगे मेरे घर में तो बिल्कुल नहीं चलता है ऐसे ही जैसे बन रहा था ऐसे ही खाते जा रहे थे इसको बहुत टेस्टी ल इसका जो कलर होता है वो पकड़ लिया है इसके अंदर चाहे जब भी वाई जाओर करो गाड़ी की आवास ज़रूर आएगी तो देखिए ऐसे ही इसको अब ना तल लिया है यह हो गया है अभी इसको ना इकटा करेंगे हम लोग मैं देख ले रहे हूं एक बर पलड़ कर कि हुआ है कि नहीं यह अच्छी तरह से हो चुका है तो अभी इसको हम लगे कटा करके और एक न इसको जाली में निकालिएगा पेपर लगा कर या तो जाली में निकालिएगा या तो अच्छी तरह से फैला दीजेगा थाकि यह नीचे से ना बिल्कुल भी नरम ना हो तो दे अब देखिए सेकेंड वाला बैच है यह भी मैं इसमें डाल दे रही हूं तो मेरी कढ़ाई छोटी थी इसलिए मैं चार चार डालकर यहां पर तल रही थी और यह बहुत ज्यादा डेश्टी निकलता है बहुत ज्यादा डेश्टी अगर आप सफर में भी लेके जाना चाते थे सफर में भी लेके जा सकते हैं यह बहुत ज़्यादा अच्छा लाता है घाने में और इसमें जो तील वगर हमने डाले है न वह भी बहुत ज़्यादा टेस्टी रहता है तील कलाउंजी अजवाएं जीरा इतना अच्छा इसका सबका टेस्ट राता है ना इसके अंदर कि क्या बताओं देखिए मैंने पहले पाइस तरी थी तो यहां पे खाना शुरू हो गए थे तो बहुत अच्छा लग रहा था सबको यह और अच्छा भी लगता है अगर आपकी बिनाए हुई चीज घर मे उसके लेक्षन सबकाट को अच्छा बना एंग इसके को पसंदा और उनको खाने के लिए लग रहा है तो अच्छा ही लगता है यहां पर तो बस ऐजही मैंने पति मेरी बॉइल अगरह थास्थ इसके मेरे दूसरे लगता है तो मैं वो डालना है तो मैंने बहुत आलूग द देड़ चमज चाय पत्ती डाली थी इसमें और एक लॉंग एक इलाइची और एक इंच तुकड़ा जो अद्रक का होता है वो उसको मैंने अच्छी तरह से कूट लिये था और कूटने के बाद में जब चाय हमारी थोड़ी सी पक गई थी ना इसके बाद ही मैंने इसको डाला था एक लॉंग एक इलाइची और अद्रक इतनी टेस्टी वाली चाय बनती है कि क्या बताओ मैं इतनी अच्छी खुश्बो आती है और जब ऐसा कुछ नाच्टा वगरा घर में बना होता है तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है तो चाय देखे कैसे खौल रही है अगर आप चाय बनाते हैं तो पहले चीनी मट डालिए चीनी को बाद में ही डालिए क्योंकि चीनी है बहुत जली से गल जाती है तो चीनी को कुछ खास तरीके से पकाना नहीं पड़ता है हमको इसकी बेसिकली चाश्बो बनानी नहीं है कुछ भी तो फिर चीनी पहले लग का मतलब नहीं है और चीनी को जितना पकाएंगे न उतना जर्ण नुसान करता है वो तो इसके लिए मैं चीनी हमेशन चाय में बाल में डालती हूं तो अभी देखिए मैं यहां पे डेड़ चमन चीनी भी डाल दी हूं बस अभी यह चीनी थोड़ी सी गल जाएगी एक बॉ कर दिया है मैं अपने चायं आप पर देखी निकाल रही हूं और चाय को इतनी अच्वी की चाय का कलर कितना अच्ञा लग रहे न तो बहुत अच्छी चाय बनी ती और साथ में यह मटरी तोड़कर भी दिखाती हूं की इतनी अच्छी अमारी यह मटरी रिड़ी हुई थी बची नहीं थी बिल्कुल भी मेरी सारी मठरी खतम हो गई थी तेस्टी वाली ये मठरी बनी थी चाय भी बहुत अच्छी बनी थी तो यही थी आज की मेरी वीडियो कुछ भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेर सब्सक्राइब ज़रू करिएगा देखिए हाथ में एकदम चूर चूर हो जा रही है ये और खाने में तो उससे भी अच्छी थी तो मिलती हूं नेक्स वीडियो में तक तक के लिए बाई